नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका Career counselling की सीरीज में। Career counselling की इस सीरीज में बच्चों हम बात करेंगे डिफेंस के ऊपर। आज का जो हमारा वीडियो है बच्चों वो है CRPF यानी कि central reserve police force द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षा जिसका नाम है एएसआई स्टेनो। बच्चों एएसआई यानी कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनो की सीधी भर्ती निकलती है CRPF के अंदर। बच्चों इस भर्ती को बताने से पहले मैं आपको एक बार ये बता बता दूं कि हमारी जो Career counselling की सीरीज़ है उसके अंदर हमने डिफेंस के ऊपर सारे वीडियोस बनाए हैं बच्चों, जितनी भी भर्तियां निकलती हैं अलग-अलग पोस्ट पर अलग-अलग रैंक पर। हमने इसके अलावा डिटेल से ये भी बताया है कि आप किस-किस पदों पर भर्तियों के लिए रिक्रूट हो सकते हो और किन-किन पदों पर आप प्रमोट हो सकते हो। इवन बच्चों हमने हमारी Career counselling की सीरीज़ में ये भी बताया है कि आपके पास जो डिफेंस है उसके अंदर कितनी रैंक के अधिकारी होते हैं और ऊपर के अधिकारियों से लेकर निम्न अधिकारियों तक सारे जितनी भी रैंक होते हैं उनके बारे में डिटेल से बताया है। डिफेंस के अंदर कितनी फोर्सेज होती हैं, आर्मी, एयरफोर्स एंड अगर बात करें एनडीए, नेवी हो गया और जितनी भी पैरामिलिट्री फोर्स हैं उनके बारे में बताया है। तो बच्चों हमारा मेन मकसद यही है कि हम डिफेंस के ऊपर सारी ही रिक्रूटमेंट हमने जितनी भी भर्ती हैं उसके लिए वीडियो बनाया है ताकि ये जो वीडियो हैं इनके ज़रिए आप तक सारी सूचनाएं पहुंच सके और आप डिसाइड कर सके कि आपको किस फील्ड में जाना है। तो चलिए बच्चों देखते हैं आज का जो हमारा वीडियो है वो है CRPF द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षा एएसआई स्टेनो। बच्चों एएसआई जो स्टेनो होता है ये वन स्टार होता है। तो बच्चों जो स्टेनो करने वाले अभ्यर्थी हैं, जरूरी नहीं है कि जो स्टेनो करने वाले अभ्यर्थी हैं वो सिर्फ आ, सिविल में ही जाए। बच्चों आप डिफेंस में भी जा सकते हैं। सिविल सर्विसेज के अलावा आपके पास बहुत से ऐसे मौके होते हैं जहां पर आप डिफेंस में भी जा सकते हैं। क्योंकि बच्चों स्टेनोग्राफर वाले जो अभ्यर्थी हैं उनको ऐसे लगता है कि जो हमारे हमने अगर स्टेनो की है तो हमारे लिए डिफेंस में कोई जगह नहीं है। ऐसा नहीं है बच्चों, डिफेंस में भी आपके लिए काफ़ी jobs हैं। तो चलिए बच्चों देखते हैं इस वीडियो को। तो एएसआई स्टेनो यानी कि बच्चों एक स्टार जॉब है, यानी कि आपको स्टेनो के आधार पर ही CRPF के अंदर सीधा एक स्टार मिलता है। बच्चों इसके लिए आपको चाहिए बारहवीं पास ओनली। यदि आप ट्वेल्थ पास हैं और आपकी जो एज है वो 18 से लेकर 28 साल तक के बीच में है तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं जनरल कैटेगरी के कैटेगरी के बच्चे। इसके अलावा बच्चों आपको उसके बाद आरक्षण, जो आरक्षित वर्ग हैं उनके लिए अलग से प्रावधान है, रिलैक्सेशन मिलता है एज के अंदर। भर्ती प्रक्रिया की अगर बात करें बच्चों तो भर्ती प्रक्रिया के अंदर इसमें सिर्फ मानक परीक्षण होता है, इसके अंदर दक्षता परीक्षण नहीं होता बच्चों, ये सबसे बड़ी बात है। यानी कि इसके अंदर आपकी बॉडी का सिर्फ मानक परीक्षण होता है, उसका दक्षता परीक्षण नहीं होता, यानी कि हाइट वगैरह, चेस्ट वगैरह चेक की जाती है, इसमें कोई भी दौड़ वगैरह, लॉन्ग जंप, हाई जंप नहीं होता है बच्चों। उसके बाद होती है लिखित परीक्षा और फिर होता है मेन स्किल टेस्ट। बच्चों जो CRPF जो स्टेनो के अभ्यर्थी हैं उनको पता है कि उनके लिए जो स्किल टेस्ट है वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है। अब बच्चों यदि आप फ्रेशर हो तो मैं आपको बता दूं कि जो स्किल होता है स्टेनो का वो क्या होता है। तो बच्चों यदि आप फ्रेशर हो तो स्टेनो एक लैंग्वेज होती है, एक कोडिंग लैंग्वेज होती है। आप इस कोडिंग लैंग्वेज के जरिए किसी भी भाषा को जिसमें आप स्टेनो सीखते हैं, मान लीजिए आपने हिंदी में स्टेनो की है या इंग्लिश में स्टेनो की है, तो आप उस भाषा के शब्दों को, वर्ड्स को एक मिनट के अंदर, स्पीड के अंदर 150 से 200 वर्ड पर मिनट तक लिख सकते हो। इससे ज़्यादा भी लिख सकते हो बच्चों, लेकिन ये डिपेंड करता है आपकी प्रैक्टिस पर। तो बच्चों जितनी भी स्टेनो की भर्तियां होती हैं वो स्पीड के बेस पर ही निकलती हैं। हम बात करें, हमने राज्य सरकार की जितनी भी भर्ती हैं उन पर बनाई, सेंटर में भी एसएससी संबंधित जितनी भी भर्ती हैं उन पर वीडियो बनाया है। स्पीड के आधार पर निकलती है। यदि आप 80 की स्पीड में दोगे तो थर्ड ग्रेड पोस्ट के लिए एलिजिबल हो, 100 की स्पीड में सेकंड ग्रेड के लिए हो, 140 की स्पीड में आप फर्स्ट ग्रेड के लिए होते हो बच्चों। तो हमारा जो यहाँ पे स्किल टेस्ट होता है उसके बारे में हम पूरा बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम बता दें आपको इसमें जो मानक परीक्षण होता है, फिजिकल टेस्ट होता है, इसके लिए बच्चों जो हाइट होती है वो 165 सेंटीमीटर होती है मेल कैंडिडेट के लिए और एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होती है, सॉरी 155 सेंटीमीटर होती है फीमेल कैंडिडेट के लिए। 155 सेंटीमीटर होती है फीमेल के लिए, ठीक है बच्चों। और उसके बाद अगर बात करें हम आपके चेस्ट की बच्चों, तो चेस्ट के अंदर, इसके अंदर 80 सेंटीमीटर मांगा जाता है चेस्ट विदाउट एक्सपांशन के, और यदि एक्सपांशन के साथ पाँच पाँच सेंटीमीटर का मांगा जाता है एक्सपांशन, यानी कि पाँच सेंटीमीटर का एक्सपांशन होना चाहिए। हाइट और बच्चों चेस्ट इसमें इंपॉर्टेंट, हाइट और चेस्ट का ही इसमें इंपॉर्टेंट काम होता है। अब बच्चों इस यदि आप हाइट और चेस्ट में क्लियर कर जाते हो तो आपको नेक्स्ट कॉल होती है लिखित परीक्षा के लिए। लिखित परीक्षा के अंदर बच्चों आपका एक टेस्ट होता है जिसके अंदर पार्ट ए के अंदर पार्ट ए के अंदर आपके जो क्वेश्चन होते हैं वो होते हैं हिंदी और इंग्लिश के, इंडिया जीके के और मैथ्स और रीजनिंग के और जनरल साइंस के। ये प्रश्न होते हैं बच्चों पार्ट ए के अंदर। हिंदी की बात करें तो दसवीं लेवल तक ग्रामेटिकल पोर्शन पूछा जाता है, जिसके अंदर फिलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, समानार्थक शब्द, संधि हो गया, समास हो गया, वाच्य हो गया, वाक्य शुद्धि हो गया, शब्द शुद्धि हो गया, इनसे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। इंग्लिश के अंदर बच्चों अगर इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश के अंदर भी दसवीं लेवल तक ग्रामेटिकल पोर्शन पूछा जाता है, पैसिव वॉइस हो गया, नरेशन हो गया, इन, इन, इसके अलावा बात करें तो सेंटेंस रीअरेंजमेंट हो गया, पैसेज हो गया, क्लोज टेस्ट हो गया, सेंटेंस एरर होगी, मिसिंग स्पेलिंग होगी, वो पूछे जाते हैं। इंडिया जीके की अगर बात करें तो इंडिया जीके के अंदर बच्चों Indian polity, Indian history, Indian geography, Indian culture से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। जियोग्राफी के अंदर भारत की भौगोलिक स्थिति, भारत की जलवायु, मृदा, वनस्पति, भारत की सिंचाई परियोजनाएं, बांध परियोजनाएं से संबंधित प्रश्न होते हैं। और अगर बात करें हम इंडियन इकोनॉमी की तो इंडियन इकोनॉमी के अंदर भारत के अर्थ, आर्थिक स्थिति से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं और इंडियन पॉलिटी के अंदर भारत के संविधान से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। दसवीं लेवल तक मैथ्स, अरिथमेटिक मैथ्स पूछी जाती है और रीजनिंग, नॉन वर्बल और जनरल साइंस का पोर्शन होता है जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के प्रश्न होते हैं। बच्चों पार्ट बी के अंदर एक डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है जिसके अंदर एक एसे और एक लेटर होता है। सौ नंबर का पेपर ये होता है और सौ का ही ये होता है। आपको इसके लिए तो मिलते हैं पार्ट ए के लिए दो घंटे और इसके लिए मिलता है एक घंटा, यानी कि तीन घंटे का पेपर होता है, तीन सौ नंबर का। तीन सौ नंबर में से अगर आप पास करते हैं तो आगे आपको कॉल होती है स्किल टेस्ट के लिए। स्किल टेस्ट के अंदर बच्चों स्टेनो का टेस्ट लिया जाता है जिसमें 80 वर्ड पर मिनट की की स्पीड से एक डिक्टेशन बोली जाती है। जो बच्चों ने इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट की है उसको इंग्लिश में बोली जाती है डिक्टेशन, जिन्होंने हिंदी सेलेक्ट किया हिंदी में। जो बच्चे हिंदी के हैं उनको पैंसठ मिनट मिलते हैं ट्रांसलेट के लिए और जो बच्चे इंग्लिश के हैं उनको मिलते हैं पचास मिनट ट्रांसलेट के लिए। तो ये बच्चों ट्रांसक्रिप्शन का होता है, कंप्यूटर पर आपको स्टेनो लैंग्वेज को ही ट्रांसलेट करना होता है हिंदी या इंग्लिश में। स्किल टेस्ट बच्चों सौ नंबर का होता है, हैंड टू हैंड ही पैरामिलिट्री फोर्स का तो रूल यही है। CRPF के अंदर तो हैंड टू हैंड ही इसका रिजल्ट दिया जाता है। सीआईएसएफ के अंदर ऐसा नहीं होता है बच्चों, लेकिन CRPF के अंदर ऐसा ही होता है कि आप स्किल देते हो, थोड़ी देर ही बाद में ही आपका जो स्किल का है वो रिजल्ट वहाँ आपको बता दिया जाता है। फिर उसके बाद आपको कॉल होती है मेडिकल के लिए। मेडिकल टेस्ट के अंदर आपकी बॉडी के चेकअप किए जाते हैं, आपकी आई साइट चेक की जाती है, कलर ब्लाइंडनेस चेक किया जाता है। उसके अलावा बात करें तो बीपी शुगर लेवल चेक किया जाता है, कोई बॉडी का पार्ट टेढ़ा मेढ़ा नहीं है वो चेक किया जाता है, या बॉडी पर कोई टैटू है तो वो चेक किया जाता है। तो बच्चों ये फाइनल प्रोसेस होता है। मेडिकल को क्लियर करने के बाद आप अंतिम रूप से ए एस I steno की भर्ती के लिए रिक्रूट हो जाते हो। बच्चों ए एस I जो स्टेनो होता है वो पैरामिलिट्री फोर्स में एज ए मिनिस्टर कैडल के अंदर होता है, यानी कि वो एक क्लर्क का काम करता है। तो आज का जो हमारा वीडियो था वो था CRPF द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षा एएसआई स्टेनो, जिसके बारे में हमने बताया कि इसका क्या भर्ती प्रोसेस होता है, इसका क्या सिलेबस होता है। ऐसे ही आप अन्य वीडियोस भी देख सकते हैं बच्चों। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।